नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है? दोस्तों ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो आप लोग अच्छा से देखिए, वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि आप लोग गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं तो आपको आज बहुत कुछ अच्छी अच्छी बातें बताएंगे और इसमें आज आपको बताएंगे मेनली लीव के बारे में, है ना। तो आप लोग वीडियो को अच्छा से देखें, लास्ट तक देखें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, है ना। तो आइए दोस्तों देखते हैं सबसे पहले, तो सबसे पहला जो दोस्तों ये है आपका ई एल है, earn leave, है ना। इसको कहते हैं अर्जित अवकाश कहा जाता है। और ये जो हम आज आपको ये बताने वाले हैं ये आपका मेनली है जो नॉन वेकेशन ये स्टाफ होते हैं, मतलब जैसे जिनकी वेकेशन नहीं होती है, गर्मी छुट्टी, ठंडा का छुट्टी, है ना, ये सब, मतलब जैसे कि टीचर लोग, है ना। अब जो KVS N V S के टीचर या फिर कोई भी अन्य संगठन में टीचर होंगे तो उनके लिए ई एल मतलब अलग होती है, इतना ई एल उनको नहीं मिलता है ना। तो एक दिन स्पेशल लाएंगे जो वेकेशनल स्टाफ होंगे उनके लिए। आज जो आपको बता रहे हैं ये ऑल टू ऑल के लिए है, सिवा जो वेकेशनल स्टाफ होंगे उनके अलावे ये सब के लिए है। ओके, हाँ। तो दोस्तों आइए आपको ये बता रहे हैं कि आपको टोटल ई एल यानी कि earn leave आपको कितना मिलता है। तो दोस्तों ये जो है आपको साल में दो बार मिलेगा, है ना। ये कब कब मिलेगा? तो आपको ये पहली जनवरी को यानी कि फर्स्ट जनवरी को आपके अकाउंट में फिफ्टीन ई एल जो है क्रेडिट हो जाएगा, यानी कि पंद्रह दिन आप जो है छुट्टी ले सकते हैं। ये एक तरह से एडवांस में आपको जो है सरकार देती है, एडवांस में ये क्रेडिट कर देती है। ई एल का अर्थ होता है earn leave, यानी कि अर्जित अवकाश, आपके द्वारा कमाया गया लीव, है ना ये, लेकिन आपको एडवांस में दे दिया जाता है जो कि आप इसका यूज कर सकते हैं, है ना। तो आपको एक बार आएगा जनवरी में आएगा पंद्रह दिन, और उसके बाद फर्स्ट जुलाई को आएगा पंद्रह दिन, यानी कि ये टोटल जो आपको एक साल में मिलेगा वो थर्टी डेज आपको मिलेगा ई एल, है ना। तो ई एल आपको कितना मिला? तो टोटल आपको ये तीस दिन मिला ई एल आपका, पंद्रह आया जनवरी में, पंद्रह आया जुलाई में, है ना। और इसका जो ये कैलकुलेशन जो होता है वो आपका होता है ढाई ये पर मंथ होता है, है ना, यानी कि टू पॉइंट फाइव आपका जो है पर मंथ होता है। ये कब होता है लागू? तो आपको ये बता रहे हैं कि जैसे कोई रिजाइन करके जा रहा है ना, वो पूरा साल तो जॉब नहीं किया, वो मतलब जैसे कि दो महीना, ये मतलब जैसे कि मार्च में वो जो है जा रहा है, है ना, तो उसको ये फिफ्टीन ई एल जो टोटल नहीं मिलेगा, है ना। या यदि वो मार्च में मतलब जा रहा है, पाँच मार्च को मान लीजिए, तो वो तो दो महीना किया जॉब, यानी कि जनवरी और फरवरी किया है, तो उसको ओनली मिलेगा ये, यानी कि ढाई इंटू दो, यानी कि पाँच दिन उस, उसको मिलेगा लीव, है ना। तो इस तरह से कैलकुलेशन होता है। और ये मान लीजिए कि आप जैसे कि अभी करिएगा, मतलब कहीं पे जाके ज्वाइन करिएगा अभी, यानी कि अगस्त में, है ना, तो इसका क्या होता है कि आप यदि फर्स्ट अगस्त को कर लिए ज्वाइन, तब तो आपका अगस्त का भी मिल जाएगा ढाई, है ना। आप यदि अगस्त दो तीन चार पाँच, मतलब जैसे कि अगस्त बीच में करेंगे कभी भी, तो फिर आपको अगस्त महीना का नहीं मिलेगा। तो आपके अकाउंट में क्रेडिट कब होगा? तो वो जो सितंबर में होगा, यानी कि आपको जो मिलेगा वो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और ये दिसंबर, कितना महीना हो गया? ये चार महीना हो गया, यानी कि ढाई इंटू फोर, दस ई एल आपको ये दिसंबर तक मिलेगा। और फिर एक जनवरी को आपके अकाउंट में फिफ्टीन ई एल क्रेडिट हो जाएगा। तो इस तरह से ये चलता है ढाई पर मंथ के हिसाब से। और ऐसे जनरली आपको फिफ्टीन ई एल जनवरी में और फिफ्टीन ई एल आपके जुलाई में आ जाता है, यानी कि आपको जो टोटल तीस ई एल मिलेगा हर साल, है ना। तो ये आपका जो सबसे जो ज़्यादा मिलता है छुट्टी आपका ई एल ही होता है, जो कि आपका ये तीस का तीस मिलता है, यानी कि आप एक साल में ये तीस दिन का छुट्टी ले सकते हैं। आपके पास यदि है तो आप ये तीस दिन का छुट्टी आप ले सकते हैं, कंटिन्यू भी मिल सकता है। और ये आपका रूल भी है कि आपके अकाउंट में यदि ई एल है तो एक बार में आप एक सौ अस्सी ई एल जो है ले सकते हैं, है ना। ये आपका ये डी ओ पी टी का रूल है, है ना। एक सौ अस्सी ई एल आप एट ए टाइम आप ले सकते हैं, ओके। हाँ, आपके अकाउंट में रहना चाहिए। और अब आइए ये क्या है, और एक चीज़ इसका ये क्या है, बेनिफिट क्या है कि ये आपका जो है कैरी फॉरवर्ड होता है, यानी कि कहने का अर्थ है कि आप मान लीजिए कि इस साल आप किसी दिन नहीं लिए छुट्टी, मतलब यानी कि आप ई एल का यूज नहीं किए, तो आपके अकाउंट में तो रह गया तीस ई एल। तो ये क्या होगा कि अगले साल भी आपका क्या रहेगा, कंटिन्यू रहेगा, यानी कि आपके पास अभी तीस ई एल है और अगले साल फिर से आएगा तीस, यानी कि आपका जनवरी और जुलाई में आएगा तीस, तो आपके पास ये टोटल कितना हो जाएगा अगला साल साठ हो जाएगा। आ, आप यदि अगला साल भी नहीं करते हैं यूज तो ये मतलब रहेगा, लैप्स नहीं करेगा, है ना। तो ई एल का एक ये फ़ायदा होता है, है ना। तो आप इसलिए आप जब भी जॉब में आइए तो ई एल को बचा के रखिए, है ना, सेव करके रखिए कि आप जैसे कभी भी ये इमरजेंसी आए, कुछ भी आए, आपके अकाउंट में रहेगा ई एल, तो आप एक लंबा छुट्टी पे रह सकते हैं, है ना। मतलब जैसे आपको लगता है कि तीस दिन का मिला, तीस दिन जैसे कि ले लिए, ख़त्म कर लिए, अब कोई जैसे इमरजेंसी आएगा तो आपके अकाउंट में तो छुट्टी रहेगा नहीं, तो फिर आपको ये करना पड़ेगा ई ओ एल। ये क्या होता है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव होता है। इसमें आपको क्या मिलेगा, वेतन नहीं मिलता है आपको, इसके लिए जो है पेमेंट नहीं मिलेगा, आपके अकाउंट में कोई छुट्टी नहीं है तो आपको विदाउट पे रहना होगा, यानी कि आप जितना दिन भी छुट्टी पे रहेंगे आपको उसके लिए कोई पेमेंट नहीं किया जाएगा, है ना। तो इसलिए आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा कि आप यदि जॉब में आ रहे हैं तो ई एल को हमेशा आप सेव करके रखिएगा कि कभी इमरजेंसी लगे तो आपको कंटिन्यू आप जैसे छुट्टी पर मतलब ये रह सकते हैं और आपके ये अकाउंट में पैसा आते रहेगा मंथली, है ना। आपके पास ये जैसे कि मान लीजिए कि सौ डेढ़ सौ ई एल आपके अकाउंट में है तो आप एक सौ से डेढ़ सौ दिन आप जो छुट्टी पे रह सकते हैं, है ना। आपको इसके लिए जो सरकार परमिशन भी देती है one eighty days at a time, okay. हाँ, तो एक ये जानकारी थी, आपको कैसी लग रही है, यदि अच्छा लगा होगा तो वीडियो को जरूर जो लाइक करते रहें। और अब आइए, अब आपका क्या है अगला, ये आपका है casual leave, इसको बोला जाता है सी एल। और ये क्या होता है, ये आपका जैसे कि बहुत अच्छा होता है लीव, ये, लेकिन ये आपको ज़्यादा नहीं मिलता है, एक साल में ओनली आपको मिलता है आठ। और इसका ये क्या होता है फ़ायदा कि आप ये आधा दिन भी इसका जो ले सकते हैं, है ना। मान लीजिए कि आप किसी दिन मतलब जैसे कि हाफ डे नहीं आइएगा, है ना, आप जैसे लंच के बाद आए, सेकेंड हाफ में आप जो ड्यूटी करिएगा ज्वाइन, तो ये आप जो है हाफ डे सी एल ले सकते हैं। लेकिन ई एल में ये चीज़ नहीं है, आप हाफ नहीं ले सकते ई एल, है ना। तो एक ये इसका क्या रहता है फ़ायदा कि आप जैसे हाफ डे भी ले सकते हैं, आपका जैसे हाफ डे छुट्टी है, कहीं जाना है तो आप इसको जो है ले सकते हैं, है ना। अब मतलब जैसे कि तीन चार छुट्टी आ रही है तो आप जो है बीच में एक दो सी एल जो है लगा के कंटिन्यू जैसे कि पाँच छः दिन आप जो छुट्टी पर रह सकते हैं, ये इसका फ़ायदा है। लेकिन ई एल में ये चीज़ नहीं होता है कि आप इस उसको जो है बीच बीच में ले सकते हैं, जैसे आपको समझा दे रहे हैं अभी तो समझ में आ जाएगा। तो ये आपको कितना मिलता है पर ईयर सी एल? आठ मिलता है ना। अब आपको ये हम बता दे रहे हैं कि मान लीजिए कि ये दो अगस्त है ना, तीन अगस्त और ये आपका पाँच अगस्त को क्या है, छुट्टी है, ये आपका क्या है, छुट्टी है। तो आप क्या कर सकते हैं कि एक अगस्त को भी आप जो है ले सकते हैं ये, ये सी एल, है ना। और उसके बाद क्या है, दो भी छुट्टी है, तीन भी छुट्टी है, आप जो है ये चार अगस्त को भी ले सकते हैं सी एल। आप यानी कि दो दिन ले लिए सी एल, आपका एक अगस्त, दो अगस्त, तीन अगस्त, चार अगस्त और पाँच अगस्त तक आप जो छुट्टी पे तब रह सकते हैं। यानी कि दो ये सी एल लेके आप तीन दिन, जैसे बीच में आ गया हॉलीडेज आ गया गजटेड हॉलीडेज, और दो आप ले लिए सी एल, यानी कि आप दो सी एल लेके पाँच दिन आप जो छुट्टी पे रह सकते हैं। लेकिन ई एल को आप इस तरह से बीच में नहीं डाल सकते हैं, है ना। हाँ, ई एल में क्या होता है कि आपका जो है सिर्फ ये प्रीफिक्स और सफिक्स ही होता है काउंट, और उसके अलावा यदि कोई छुट्टी बीच में आ रहा है तो वो आप ई एल के साथ नहीं ले सकते हैं। लेकिन ये सी एल के साथ एक ये फ़ायदा है कि आप उसको छुट्टी के बीच बीच में भी ले सकते हैं, आपको छुट्टी के साथ फ़ायदा हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ इसमें यह है कि ये आपका कैरी फॉरवर्ड नहीं होता है। आप यदि आठ दिन ये यूज नहीं किए साल में तो ये आपका जो लैप्स कर गया है ना। तो जनरली ये मतलब आठ का आठ सब ले ही लेता है, है ना। तो आपको आठ दिन मिलेगा, casual leave मिलता है। ओके, समझ में आ गया। और अब आइए, तो ये तो आपका हो गया जैसे जनरल जो छुट्टी होता है वो हो गया। और अब आइए, अब आपको बताते हैं maternity leave, है ना। ये आपका जो maternity leave होता है ये ओनली महिला को मिलता है, और दो ये सर्वाइविंग चिल्ड्रेन तक ये मिलता है छुट्टी। कहने का अर्थ होगा कि दो बच्चे तक मिलेगा, यानी कि मान लीजिए कि किन्हीं का दो बच्चा हो गया है ना, और एक दो साल के बाद इसमें से किसी एक का जो है डेथ हो गया, तो अब उसके पास कितना है, एक ही है, तो एक और जो है नेक्स्ट बच्चे के लिए उसको ये जो है Leave मिलेगा। इसलिए आपका जो बोला जाता है कि टू सर्वाइविंग चाइल्ड के लिए ये जो है मिलता है, यानी कि जो जिंदा बच्चा होना चाहिए दो, है ना। तो उसके लिए 180 दिन आपका जो है पर चाइल्ड को मिलता है, यानी कि मतलब जैसे एक बार प्रेगनेंसी होता है तो 180 दिन का यानी कि आपका जो है छः महीना का छुट्टी मिलता है वुमेंस को। ओके, हाँ, ये आपका जो maternity Leave मिलता है ये 180 दिन आपका पर चाइल्ड के लिए मिलता है। समझ में आ गया। हाँ, तो ये मतलब जैसे होता है कि आप जो है डिलीवरी से कुछ दिन पहले ये ले सकते हैं और कंटिन्यू 180 दिन आप जो छुट्टी पे रह सकते हैं। इसके लिए आपको जो है वेतन ये दिया जाता है, कट नहीं किया जाता है ना। आपको ये सिर्फ इसमें नहीं मिलता है क्या, तो आपको टीए नहीं मिलेगा, है ना, ट्रांसपोर्ट अलाउंस वो आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि आप मतलब जैसे आना जाना तो नहीं कीजिएगा ना, आप जैसे maternity Leave पे रहिएगा तो आप आइएगा तो नहीं ऑफिस, इसलिए आपको ये जो है टीए नहीं मिलता है maternity Leave में। मतलब बस इतना ही होता है नुकसान, लेकिन आपको और, और भी जो भी अलाउंस होता है टोटल आपको वेतन मिलता है। ओके, हाँ, तो ये तो आपका हो गया maternity Leave, जो कि महिलाओं के लिए। और अब आप आइए आपको बताते हैं पुरुष के लिए। तो ये आपका जो है पुरुष के लिए है paternity Leave होता है, जो कि ओनली पुरुष को मिलेगा, लेकिन ये ज़्यादा दिन का नहीं मिलता है, आपको ओनली जो है पंद्रह दिन का मिलता है paternity Leave. लेकिन अभी कुछ न्यूज़ ये आ रही थी कि ये आपका paternity Leave थोड़ा ज़्यादा करने पे विचार किया जा रहा है, तो देखते हैं कि आगे ये क्या होता है। तो अभी जो आपका है ये है रूल कि जैसे यदि कोई पिता बनता है पुरुष तो उसको पंद्रह दिन का छुट्टी मिलेगा, है ना, यानी कि ये जो है डिलीवरी से पंद्रह दिन पहले से छः महीना तक, यानी कि जैसे इस बीच में आप जो है पंद्रह दिन का छुट्टी ले सकते हैं paternity Leave. तो ये भी आपका दो सर्वाइविंग चाइल्ड तक मिलता है paternity Leave. आपको दोनों के लिए कितना कितना मिलता है, पंद्रह पंद्रह दिन आपको मिलता है। आपके पास यदि दो बच्चे हैं और एक का जो डेथ हो गया, फिर यदि अगला बच्चा मतलब होने वाला है तो फिर आपको पंद्रह दिन का मिलेगा, यानी कि आपके पास दो सर्वाइविंग चाइल्ड होना चाहिए। ओके, तो ये जो है दोस्तों एक तरह से छुट्टी है जो कि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के जॉब में मिलता है। और भी छुट्टी है, अलग-अलग टाइप का कंडीशन के ऊपर होता है, तो आपको धीरे-धीरे करके सब कुछ अच्छा से बताएंगे कि कितना दिन में ले सकते हैं, इसके जो ये प्रीफिक्स क्या होता है, सफिक्स क्या होता है, कैसे आप जो ले सकते हैं। और इसके बाद और एक और होता है छुट्टी स्पेशल महिलाओं के लिए होता है, आपका जो सी सी एल होता है, चाइल्ड केयर Leave होता है, है ना। ये मतलब जैसे ये मेटर्निटी के बाद आ, आपको बच्चे पालने के लिए चाइल्ड केयर Leave मिलता है, उसका होता है टोटल आपका जो मतलब सात सौ तीस दिन होता है, है ना। आपको सब कुछ बताएंगे धीरे धीरे। फिर आ, उसके बाद आपको एक होता है एम टी पी Leave होता है ना, ये जैसे कि अबॉर्शन होता है उसके लिए भी आपका जो फोर्टी फाइव डेज का Leave मिलता है। तो आपको धीरे धीरे सब कुछ अच्छा से बताएंगे कौन कौन सा Leave मिलेगा, आप इसका यूज कैसे कैसे कर सकते हैं, और आपको अलाउंस के बारे में भी सब कुछ बताएंगे धीरे धीरे। तो आप जो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, आपको एक अच्छी अच्छी जानकारी हमेशा मिलती रहेगी। और G K G S current affairs का तो वीडियो हमेशा धमाकेदार आ ही रहा है, तो आप लोग अच्छा से देखते रहिए और हेल्प लेते रहिए। ओके, तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, यदि अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं एक अच्छा सा नई वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।